HELLO FAMILY, ANGEL KI RASOI MEIN APKA SWAGAT HAI. तो देखिए कुछ ड्राई फ्रूट लिए हैं मैंने, आपको बताऊंगी जब भी मैं इसमें डालूंगी लापसी में। तो ये देखिए लापसी मैंने घर पे ही बनाई है। पूरी गेहूं को मैंने पीस के दरदरा छान के ले लिया है। और देखिए मैंने चार से पाँच स्पून मैंने देसी घी लिया है, मेल्टेड पानी लिया है। पानी हमें लापसी में डेढ़ गिलास लगेगा, लेकिन मैंने आपको एक गिलास दिखाया। तो देखिए कुकर में बनाएंगे, झटपट से बन जाएगी। तो ब्लैक रेजन्स, बादाम और ड्राई कोकोनट मैंने फ्राई कर लिए हैं। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं, कम ज़्यादा कर सकते हैं ड्राई फ्रूट की। तो ड्राई फ्रूट को बस थोड़ा सा हमें फ्राई करना है, जैसे क्रंची लगे खाने में। कोकोनट और बादाम क्रंची बढ़िया लगते हैं और किशमिश भी फुली फुली अच्छी लगती है इसमें। तो बाकी इसमें डाल देंगे हम दरदरी पीसी हुई गेहूं। गेहूं एक ऐसा है जिससे कैल्शियम और विटामिन तो भरपूर मिलता है। की तरह। तो मैं आज मीठी बनाने वाली हूँ। तो लापसी को हम पूरा अच्छे से भून लेंगे, इसका कलर एकदम चेंज कर लेंगे ब्राउन कलर में। देखिए जैसे मैंने भूनी है और धीमी आंच पे ही भूननी है, नहीं तो ये जल के काली हो जाएगी जल्दी से और ये बिल्कुल दानेदार बनेगी। तो देखिए हम पानी डाल देंगे और गुड़ भी पानी छोड़ता है, तो इसीलिए वैसे तो लापसी में डबल पानी लगता है, तो मैं एक गिलास और 60 ग्राम के आसपास गुड़ डाल रही हूँ। तो देखिए अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद गुड़ खुद ही मेल्ट होके हो जाएगा और ढक्कन लगा के हम इसको चार से पाँच विस्टल लगा देंगे। आंच मीडियम ही रखनी है। तो देखिए हमारी विस्टल लग के तैयार हो गई है, मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए कैसे बन के रेडी हुआ है। अब इसे सर्विंग प्लेट में निकालेंगे और थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे और इसमें भी अंदर थोड़े से, इसमें भी अब हम थोड़े से ड्राई फ्रूट डालेंगे जो कि मैंने आपको दिखाया वीडियो के पहले। तो देखिए मैं थोड़ा सा नारियल और ब्लैक रेजन्स और बादाम डाल रही हूँ। अगर आप फ्राई करके नहीं डालना चाहते हैं तो आप डायरेक्ट भी डाल सकते हैं, पहले ऑयल में डाल के फिर लापसी डाल के आप पानी डाल के वेस्टल लगा सकते हैं। तो अब हम निकाल देते हैं सर्विंग प्लेट में। तो देखिए कितना बढ़िया बन के रेडी हो चुका है हमारा लापसी। थोड़ा सा इसे गार्निश कर देते हैं ड्राई फ्रूट के साथ। ये एकदम हेल्थी और बहुत टेस्टी है। तो दोस्तों आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।
साथ ही में बेल आइकन क्लिक कर दीजिए कि जैसे मैं कोई भी रेसिपी डालूँगी तो आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आ जाएगा और आप मेरी रेसिपी देख सकते हैं। तो देखिए कितना शानदार बन के रेडी हो चुका है नाश्ते में, एकदम हेल्थी है खाने में। मैं ब्रेकफास्ट पे बनाया है आज, मेरे बच्चों को भी बहुत पसंद आया। हेल्थी खिलाइए, हेल्थी रहिए, बच्चों को भी, बुज़ुर्गों को भी, खुद भी। और ये बच्चों को तो मैंने राइस बता के खिलाया है, बट बच्चों को बहुत पसंद आया। तो मेरी तो फेवरेट डिश है, मैं तो चली खाने। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। इसे सिंधी में बाट बोला जाता है। Thank you for watching video.